नमस्कार, Duniya Is Hafte कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मेरा नाम है नील। किसी भी सरकार की विदेश नीति से यह तय होता है कि वैश्विक बिरादरी में कौन-कौन से देश उसके करीब होंगे और किन देशों से वो फासला बनाकर रखेगा। विदेश नीति से ही तय होता है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में किसी देश की छवि कैसी बनने वाली है। वैश्विक बिरादरी में अपनी बेहतर छवि बनाने या किसी देश को साधने के लिए दुनिया के देश कूटनीति का सहारा लेते हैं। लेकिन कभी-कभी ये संतुलन बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है। दुनिया के देश असमंजस में पड़ जाते हैं कि किसी का साथ दिया जाए या किससे दूरी बनाई जाए। असल में बीते दिनों भारत को भी ऐसी ही एक दुविधा का सामना करना पड़ा। इजराइल और फिलिस्तीन के झगड़े से तो आप वाकिफ ही होंगे। दोनों मुल्कों की दुश्मनी दशकों पुरानी है। एक समय अंतराल के बाद दोनों पक्षों के बीच हिंसा दुर्भाग्यवश बेहद आम बात है। इस साल की शुरुआत से ही दोनों के बीच हिंसा में तेजी देखी जा रही है। अभी जब रमजान का महीना चल रहा है तब भी अल अक्सा मस्जिद के अहाते में हिंसा देखने को मिली। दरअसल फिलिस्तीनी लोगों के प्रति भारत की नीति पारंपरिक तौर पर सहानुभूतिपूर्ण रही है। वहीं दूसरी ओर पिछले कुछ सालों में इजराइल से भी भारत की नजदीकियां बढ़ी हैं। लिहाजा कूटनीतिक स्तर पर भारत हमेशा ही दोनों के बीच संतुलन बनाने की कोशिश करता है। इसलिए जब भारत को इजराइल और फिलिस्तीन में से किसी एक को चुनना होता है तो उसके सामने दुविधा की स्थिति पैदा हो जाती है। बीते दिनों संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में एक प्रस्ताव लाया गया। प्रस्ताव में क्या था? प्रस्ताव में था कि इजराइल 1967 के बाद से कब्जे वाले इलाकों को छोड़ने के साथ-साथ नई बस्तियों की स्थापना और मौजूदा बस्तियों के विस्तार को तुरंत रोके। यानी ये प्रस्ताव इजराइल के खिलाफ लाया गया था, लेकिन भारत ने उस प्रस्ताव के पक्ष में वोट किया, यानी कि इजराइल के खिलाफ वोट किया। साथ ही भारत ने उस प्रस्ताव के पक्ष में भी वोट किया जिसमें फिलिस्तीनी लोगों के आत्मनिर्णय के अधिकार का समर्थन किया गया था। अगर दोनों ही प्रस्तावों को देखें तो ये इजराइल के खिलाफ थे और भारत ने दोनों में ही इजराइल को झटका दिया। ऐसे में सवाल है कि इजराइल के खिलाफ भारत के वोट के क्या मायने हैं? क्या भारत इजराइल से ज्यादा फिलिस्तीन को तरजीह देने लगा है? तो इन दोनों सवालों पर आएंगे, लेकिन पहले इजराइल-फिलिस्तीन झगड़े को संक्षेप में समझते हैं। असल में यरूशलेम शहर के केंद्र बिंदु में एक प्राचीन शहर है जिसे ओल्ड सिटी कहा जाता है। इसके चार इलाके हैं जो चार अलग-अलग समुदायों, मुस्लिम, यहूदी, ईसाइयों और अर्मेनियाइयों के हैं। ये चारों ही इलाके 35 एकड़ के एक परिसर में हैं, लेकिन मुख्य लड़ाई मुसलमानों और यहूदियों के बीच है। मोटे तौर पर कहें तो अल अक्सा मस्जिद ही इस लड़ाई की वजह है।
मुस्लिम और यहूदी दोनों ही इस जगह को पवित्र मानते हैं और दोनों ही इस पर अपना अधिकार भी जताते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ की लड़ाई में पूर्वी यरूशलेम को इजराइल ने जॉर्डन से छीनकर उस पर कब्जा कर लिया था, जिसमें अल अक्सा मस्जिद स्थित है। इजराइल ने गोलन पहाड़ी तक को खुद में मिला लिया, जिसे दुनिया स्वीकार नहीं करती। लिहाजा इजराइल से बार-बार इन्हीं इलाकों पर से अपना दावा छोड़ने को कहा जाता है। इस पूरे मामले को विस्तार से समझने के लिए आप हमारा पुराना एपिसोड देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सवाल है कि भारत ने इजराइल के खिलाफ वोट क्यों किया, जबकि हाल के सालों में भारत इजराइल रिश्ते में गर्मजोशी देखी गई है, खासकर तब जब नेतन्याहू पिछले कुछ वर्षों से दोनों देशों के बीच संबंधों के सूत्रधार रहे हैं और वो फिर से इजराइल के प्रधानमंत्री बन गए हैं। जैसा कि मैंने शुरू में ही जिक्र किया, फिलिस्तीनी लोगों के प्रति हमेशा ही भारत की नीति सहानुभूतिपूर्ण रही है। भारत के विदेश मंत्रालय के अनुसार फिलिस्तीन मुद्दे पर भारत का समर्थन देश की विदेश नीति का एक अभिन्न अंग है। 1974 में भारत फिलिस्तीन मुक्ति संगठन को फिलिस्तीनी लोगों के वैध प्रतिनिधि के तौर पर मान्यता देने वाला पहला गैर अरब देश बना था। उन्नीस सौ छियानवे में भारत ने गाजा में अपने प्रतिनिधि कार्यालय को खोला, जिसे बाद में 2003 में रामल्ला में स्थानांतरित कर दिया गया। अनेक बहुपक्षीय मंचों पर भारत ने फिलिस्तीनी मुद्दे को समर्थन देने में सक्रिय भूमिका निभाई है। भारत हमेशा ही two state solution का समर्थन करता रहा है, जिसे इजराइल खारिज करता रहा है। दूसरी ओर अरब देशों के साथ भी भारत के बहुत अच्छे संबंध हैं और सभी अरब देश एकजुटता के साथ फिलिस्तीन का समर्थन करते हैं। यही कारण है कि भारत किसी पक्ष को नाराज नहीं करना चाहता और कूटनीतिक सूझबूझ के साथ संतुलन बनाने का प्रयास करता रहा है। लेकिन क्या प्रस्ताव के खिलाफ वोट कर भारत ने इजराइल से अपने रिश्ते खराब कर लिए हैं? जानकारों की माने तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। किसी भी देश की विदेश नीति में सिर्फ दूसरे देशों से द्विपक्षीय संबंधों को स्थापित करना शामिल नहीं होता, बल्कि वैश्विक व्यवस्था में अपनी छवि किस तरह गढ़नी है उस ओर भी ध्यान दिया जाता है। यानी आप कह सकते हैं कि भारत का एक कदम उसकी अंतर्राष्ट्रीय छवि को बनाए रखने से जुड़ा हुआ है। ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये प्रस्ताव मानवाधिकार से जुड़े थे और एक लोकतांत्रिक देश होने के नाते प्रस्ताव का समर्थन करना भारत के लिए जरूरी था। अगर भारत ऐसा नहीं करता तो इससे उसकी छवि को नुकसान पहुंचता।
असल में भारत की ये कोशिश रही है कि इजराइल के साथ संबंधों को इजराइल तक रखा जाए और फिलिस्तीन के साथ संबंधों को फिलिस्तीन तक। इसे विदेश नीति में व्यवहारवाद कहा जाता है। इसमें देश अपने संबंधों को बचाकर भी रखते हैं और ज़रूरत पड़ने पर ऐसे कदम भी उठाते हैं जिससे लोकतांत्रिक देश की छवि और अंतर्राष्ट्रीय न्याय में उनका विश्वास भी दिखे। इसलिए ऐसा नहीं कहा जा सकता कि भारत ने यह फैसला आँख मूंद कर लिया है। हालाँकि इजराइल के पीएम बेंजामिन नेतन्याहू ने हमेशा ही सार्वजनिक रूप से कहा है कि इजराइल भारत की स्थिति को समझता है और इसलिए इजराइल भारत के प्रति धैर्यवान रहा है। उनके मुताबिक इजराइल ने कभी इस बात पर जोर नहीं दिया है कि भारत हर एक मुद्दे पर उसका समर्थन करे। इसलिए माना जा रहा है कि संयुक्त राष्ट्र में इस वोटिंग से संबंधों की दिशा और गति प्रभावित नहीं होगी। ऐसा इसलिए भी नहीं होगा क्योंकि क्षेत्रीय स्तर पर भारत आई टू you to में इसराइल के साथ मंच साझा करता है। इसलिए माना जा रहा है कि फिलिस्तीन का पक्ष लेने से भारत इजराइल रिश्तों पर कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ने वाला। तो इस एपिसोड में इतना ही। नोट कर लेते हैं आज का सवाल। सवाल है, भारत इजराइल-फिलिस्तीन के बीच संतुलन स्थापित करने में सफल रहा है। इजराइल-फिलिस्तीन विवाद के संदर्भ में इस कथन की व्याख्या कीजिए। तो Duniya Is Hafte के इस एपिसोड में इतना ही। आपको हमारा ये एपिसोड कैसा लगा, इसको लेकर आपके क्या फीडबैक है, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए। हमें आपकी प्रतिक्रिया का इंतज़ार रहेगा। नमस्कार।